आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में अपनी Gmail Id या फिर अपना Gmail Account Login कैसे कर सकते हैं, यानी कि अपनी पुरानी Gmail Id को अपने किसी फ़ोन में लॉगिन कैसे कर सकते हैं जो कि आपने ऑलरेडी क्रिएट कर रखी होगी। तो आइए जानते हैं। तो इसके लिए सबसे आसान तरीका है, आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाइए और फ़ोन की सेटिंग्स में आने के बाद आप नीचे स्क्रॉल करके एक ऑप्शन देख सकते हैं यहाँ पर अकाउंट एंड सिंक के नाम से। अगर ये ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा तो ऊपर सेटिंग्स में सर्च कर सकते हैं। तो सर्च सेटिंग्स पे क्लिक करिए और सर्च करिए अकाउंट एंड सिंक और आप देख सकते हैं ये वाला ऑप्शन आपके सर्च में आ जाएगा। तो इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद अब नीचे स्क्रॉल करके एक ऑप्शन आपको मिलेगा ऐड अकाउंट का, तो ऐड अकाउंट पे क्लिक करिए। यहाँ पर गूगल पे क्लिक करिए। उसके बाद थोड़ा सा वेट करिए और यहाँ पर अब आपको शो होगा इस टाइप से sign in with your Google account. अब यहाँ पर आपको नया अकाउंट क्रिएट करना होगा तो क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करके नया अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। बट हमें एक अपनी ईमेल आईडी को लॉगिन करना है जो कि हमने पहले बनाई थी, तो उसे लॉगिन करने के लिए ईमेल और फ़ोन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद अपनी Gmail Id यानी कि अपनी ईमेल आईडी एंटर करिए जो कि आप लॉगिन करना चाहते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं अपनी Gmail Id एंटर करने के बाद नेक्स्ट का एक ऑप्शन आएगा, नेक्स्ट पे क्लिक करिए। अब थोड़ा सा वेट करिए, उसके बाद ऑप्शन आएगा एंटर your password. अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है तो फॉरगॉट पासवर्ड पे क्लिक करके पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं। और जैसे कि अगर आपको पासवर्ड पता होगा अपने अकाउंट का तो उस अकाउंट का यानी कि अपने इस वाले अकाउंट का पासवर्ड एंटर करिए जो कि आप लॉगिन कर रहे हैं। तो हम पासवर्ड एंटर करते हैं। अब हमने अपने अकाउंट का पासवर्ड एंटर कर दिया है। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करिए। उसके बाद थोड़ा सा वेट करिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आपको बैकअप लेना होगा तो ले सकते हैं। तो हम यहाँ पर इस पे क्लिक करेंगे, उसके बाद I agree करिए और उसके बाद आप देख सकते हैं थोड़ा सा वेट करने के बाद एक्सेप्ट करेंगे और इस टाइप से आपका अकाउंट आपके फ़ोन में लॉगिन हो जाएगा। आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा अकाउंट यहाँ पर आ चुका है जो कि हमने लॉगिन किया है। तो इस तरह से जीमेल अकाउंट आप लॉगिन कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।